कोंग्रे सेवादल पठान कोट की और से जिलाध्यक्ष गुलशन कुमार की अध्यक्षता में आज महात्मा गांधी की पुन्यतिती पर बालमिकी चोक में उपवास रखा गया इस दुरान गुल्षन कुमार ने बताया कि किसानों के समर्थन में आज कॉंगरस सेवदल की ओर सो पुवास रखा गया है और पुन्यतिती पर महात्मा गांदी की प्रतिमा पर पुश्प अर्पित करके उन्हें शर्धांजली बेंट की गई है वह उन्हें कहा कि मोधी सरकार किसानों के साथ गलत कर रही है जिसका वैप रुजोर विरोध करते हैं वह उन्हें कहा कि किसानों की बविश्य को बरबात करने वाले उक्त काले कानुन वापिस होने चाहिए इस मांग को लेकर कॉंग्रेस सेवादल किसानों के साथ खड़ी है जान ने प्रोटेस्ट ने दूसरा रंग लेले जिदे वेचे किसाना नुन जाने बदनाम करनी कोशिश की ती और ऐसा नहीं होना चाहिए शांती में विचाने प्रोटेस्ट कर देए अज चानने कि अहीं भी उना दा साथ देए साड़ी कांगर्स पार्टी पी पूरा साथ द जान दे आंगे साथे प्ठान कोटों भी जत्थे जान के होते उना सिंदू वार्ट देवेच उस तर नेरे चे शामेन वन बास्ते आज जहीं प्रण लेने यह कोड़ी कांग्रस दी गाइड लाइन है कि सुरक नो कंटे दा उपवास रखना यह तो अड़ेवलों रखे कि अगए आपनी कागरस पार्टी दा एक शांती दा कसंदेश देना चाने है शेर वासी अनू कि शांती में तरीके दा लाइन ही सारे प्रोटेस्ट्टों ने जहें ना कि कोई वाइलेस्ट करके या हिंसा क्रेड करके किसाना ने कुछ नी किता कोई गल्ब ततब सरकार दे कि अंदर को सगेजिना करके सारा जड़ा तर्वासी का एक दूसरे दिशा ला गया तो ही लोग दिखें जड़े कि मेन्यादों पद्रस कर रहे सी पंजाब जे तरन्यादे बैठे थे वही लोग तो सर मेरी कासुरों ना तुहीं उन्हीं बैठे हैं थे आके कोई गल्त और बंदरी बिचारदा रा किता नहीं है केडिया डायलोजी नूँ फालो करदा है ते उज़े डेपेंड करदा सारा पठानकोर्त कैमरमेन अभी शेख पारदवाच देनाल अजे सानिधी रिपोर्ट